नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। मैं रितेश शर्मा। तो आज हम आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड दो महत्वपूर्ण बदलाव के बारे में बताने वाले हैं, जो कि आप लोगों को आज से ये बदलाव देखने को मिलेंगे। और जैसे कि जो पहला बदलाव है वो आपको डेली ट्रैकिंग में देखने को मिलेगा और जो दूसरा बदलाव है वो आपको homevisit वाले सेक्शन में देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में हम आपको दोनों नए बदलाव के बारे में बताएंगे। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ आपको आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए जानते हैं दोनों नए बदलाव क्या हैं। जैसे कि आज से आप लोग जब भी पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन करेंगे तो आप लोगों के सामने एक नया इंटरफेस खुल के आएगा। चलिए मैं आपको यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप ओपन हो चुका है। तो पोषण ट्रैकर ऐप खोलने के चंद सेकंड बाद ही आप लोगों के सामने यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है कि क्या आपने आज आंगनबाड़ी केंद्र खोला है या नहीं। आपने आंगनबाड़ी केंद्र खोला है तो हाँ पे सिलेक्ट करना है और नहीं खोला है तो नहीं पे सिलेक्ट करना है। ये जो ऑप्शन है आप लोगों को 14.3 के अपडेट में आया था, फिर उसके बाद इस ऑप्शन को हटा दिया गया था, फिर दोबारा से यहाँ पे ये जो 14.7 का अपडेट है इसमें इसको लागू कर दिया गया है। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी किस प्रकार से इसको भरना है और आगे किस प्रकार से काम करना है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे आज 1 अगस्त है और यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या भरना है कि क्या आपने आज आंगनबाड़ी केंद्र खोला है और यहाँ पे आपको हाँ पे सिलेक्ट कर देना है। आप लोग जैसे ही हाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको सबमिट करें और जारी रखें का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सबमिट करें और जारी रखे वाले पे क्लिक कर देना है। और जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे बताते चलें कि अगर संडे जब आता है तो उस दिन आप लोग अपना आंगनबाड़ी केंद्र नहीं खोलते हैं तो आप लोग यहाँ पे नहीं वाले पे सिलेक्ट करेंगे और नहीं वाले पे सिलेक्ट करने के बाद सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। संडे को चूँकि यहाँ पे हाजिरी वगैरह कुछ भी नहीं बनाना है, एच सी एम सुबह का स्नैक्स और गतिविधि कोई भी ऑप्शन नहीं खुलेगा। लेकिन जब भी आप लोग सोमवार से लेकर शनिवार तक अपना आंगनबाड़ी केंद्र खोलेंगे तो यहाँ पे हाँ वाले पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप लोग उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक और पॉपअप खुल के आ जाएगा। यहाँ पे लिखा गया है जब आप एक बार आंगनबाड़ी केंद्र का स्टेटस हाँ पर सेट हो जाता है तो आप इसे बदल नहीं सकते हैं। देखिए कई बार क्या होता है कि जो आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं वो अपना आंगनबाड़ी केंद्र चलाकर जो दैनिक ट्रैकिंग का हाजिरी है वो नहीं बना पाती हैं, जिसके वजह से उनका हाजिरी छूट जाता है और यहाँ पे मानदेय कटने का भी डर बना रहता है। हो सकता है कि आप लोगों को आगे चल के इसी पोषण ट्रैकर ऐप के अनुसार जैसा कि आप लोग हाजिरी बनाएंगे तो उसी के अनुसार आपको यहाँ पे मानदेय दिया जाएगा। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान से भरिएगा। तो यहाँ पे ये जो काम है इसको करने के बाद यहाँ पे जो ठीक वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं इस ठीक वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग ठीक पे क्लिक करेंगे तो देखिए AWC स्टेटस आपका सेव हो चुका है।
ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोगों को ये जो काम है वो डेली करना है। उसके बाद ही आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में आगे काम कर पाएंगे। उसके बाद आप लोग बेनिफिशरी वाले कैटेगरी में नाम जोड़िए या नाम को हटाइए या फिर homevisit वाले में काम कीजिए, आधार वेरीफाई कीजिए, ये सभी काम आप लोग कर सकते हैं। उसके बाद आइए यहाँ पे जो डेली ट्रैकिंग का ऑप्शन है इसको हम लोग ओपन करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको आ, जो बच्चों का हाजिरी है वो यहाँ पे आपको सबमिट करते जाना है। जैसे कि यहाँ पे खोल के दिखा देते हैं, हाजिरी पे आपको क्लिक करना है। जितने भी बच्चे आए हैं उन सभी बच्चों का हाजिरी यहाँ पे आपको बना लेना है। बनाने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो खुल के आ जाएगा एच सी एम वाला। तो फिर जितने बच्चे को आपने हाजिरी बनाया है सभी को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद फिर से यहाँ पे सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद सुबह का स्नैक्स जितने बच्चों को दिए हैं नाश्ते में तो उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। फिर देखिए यहाँ पे जो लास्ट ऑप्शन आता है गतिविधि का, तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि गतिविधि आप लोगों का पहले ही सबमिट हो चुका है। यहाँ पे दो ऑप्शन पहले आते थे, व्यक्तिगत स्वच्छता और साफ सफाई के बारे में यहाँ पे पूछा जाता था, तो वो ऑप्शन को भी यहाँ से हटा दिया गया है। तो इस प्रकार से ये डेली ट्रैकिंग में बदलाव किए गए हैं। ठीक है, तो उसके बाद चलिए हम आपको यहाँ पे दूसरा जो बदलाव किया गया है वो homevisit वाले शेड्यूल में किया गया है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे homevisit शेड्यूल को ओपन करेंगे तो जो लेट वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे थे, यानी कि जो बच्चे लेट में चले गए थे उसका आप लोग सबमिट भी कर दे रहे थे, वहाँ से हट नहीं रहा था। तो यहाँ पे सभी जो लेट वाले ऑप्शन है तो उन सभी को यहाँ से क्लियर कर दिया गया है। यहाँ पे आप किसी भी कैटेगरी में आप लोग देखेंगे तो जो लेट वाला ऑप्शन है वो यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे किसी का भी यहाँ पे लेट वाला जो कैटेगरी है इसमें कोई भी बच्चों का नाम वगैरह कुछ भी नहीं दिखा रहा है। तो इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं दो नए बदलाव किए गए हैं। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग किसी भी बच्चे या किसी भी लाभार्थी का homevisit करेंगे तो आप लोगों का यहाँ पे ईजिली homevisit हो जाएगा। देख सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे ये जो इसका रिकॉर्ड है यहाँ से हट गया। आप लोग इस प्रकार से अपना homevisit डेली करते रहेंगे। आपको लेट वाले ऑप्शन में जाने नहीं देना है। यहाँ पे आपको डेली जो homevisit मिलता है उसको आप लोग क्लियर करते चलिएगा। उसके बाद यहाँ आगामी में आके चेक कर सकते हैं कि कौन से डेट को कौन से लाभार्थी या कौन से बच्चे का यहाँ पे homevisit करना है। ये सभी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को आज के इस वीडियो से दोनों जानकारी आप लोगों को मिल गई होगी, दोनों नए बदलाव के बारे में। तो आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।